Hello friends, welcome to Studykar. आज है 10 अप्रैल और आज हम डिस्कस करने वाले हैं 10 अप्रैल से रिलेटेड करंट अफेयर्स को, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। ये लेक्चर आप एंड तक देखें जिससे इसका पूरा फायदा आपको मिल सके। इसके अलावा अगर आपने अभी तक Studykar को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन दबाना बिल्कुल न भूलें, जिससे आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। इसके अलावा एक और महत्वपूर्ण सूचना है कि अगर आप हमसे खबरी ऐप पर जुड़ना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दी गई है, उससे आप हमसे खबरी ऐप पर भी जुड़ सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं इस लेक्चर को और देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिएगा, पहला अफ्रीकी देश कौन है जिसे भारत में बने कोविड टीके मिले हैं? तो आंसर है इसका सेशल्स। ठीक है, सेशल्स जो देश है उसे पहला ऐसा अफ्रीकी देश बन गया है जिसको हमने यानी भारत ने कोविड के टीके दिए हैं। फ्रेंड्स इसकी पूरी जानकारी देख लेते हैं। हाल ही में भारत ने सेशल्स देश को कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए जो जरूरी दवाएँ हैं और पचास हजार टीके उपलब्ध कराए जाने की घोषणा की है। मतलब हमने कुछ दवाइयाँ और, और पचास हजार टीके दिए हैं किस देश को? सेशल्स देश को। सेशल्स पहला अफ्रीकी देश बन गया है जिसे भारत में बने कोविड नाइन्टीन टीके उपलब्ध होंगे। फ्रेंड्स इसके पहले हमने किसी भी अफ्रीकी देश को भारत में बने टीके उपलब्ध नहीं कराए हैं। सेशल्स की बात करते हैं तो सेशल्स हिंद महासागर में स्थित 115 द्वीपों वाला द्वीप समूह का राष्ट्र है और माहे जो है सेशल्स का एक सबसे बड़ा द्वीप है और इसी माहे द्वीप में सेशल्स की राजधानी विक्टोरिया स्थित है। सेशल्स की राजधानी क्या है? विक्टोरिया है, ये भी आप याद रखेंगे। राष्ट्रपति कौन है यहाँ के? बेबेल राम कलावन। कौन है? बेबेल राम कलावन जो है ये सेशल्स के राष्ट्रपति हैं। फ्रेंड्स हम इसको मैप में देख लेते हैं। ये है सेशल्स की स्थिति जो कि अफ्रीका के पूर्व में स्थित है। अफ्रीका महाद्वीप के किस दिशा में है सेशल्स देश? तो ये अफ्रीका महाद्वीप के पूर्व में स्थित है। और ये किस महासागर में के अंतर्गत आता है? तो हिंद महासागर के अंतर्गत आता है। ये हमारा प्यारा भारत और ये सेशल्स की स्थिति है। ठीक है, चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सरकार ने किस महाकवि की तप स्थली का मौजूदा नाम महमूदपुर को बदलकर परासौली करने की मंजूरी दे, दे दी है? तो आंसर इसका सूरदास। फ्रेंड्स हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने मथुरा की गोवर्धन तहसील के पास स्थित एक गांव है जिसका नाम वर्तमान में था महमूदपुर, उसका नाम बदल करके अब क्या कर दिया है? परासौली। फ्रेंड्स आपको बता दें कि परासौली गांव महाकवि सूरदास की कर्म स्थली के रूप में प्रसिद्ध है। सूरदास की बात करें तो सूरदास हिंदी के भक्तिकालीन भक्तिकाल के महान कवि थे। श्री कृष्ण और सूरदास जी हिंदी साहित्य में भगवान श्री कृष्ण के अनन्य उपासक और ब्रजभाषा के श्रेष्ठ कवि थे। फ्रेंड्स, यहाँ पर बता दें कि सूरदास श्री कृष्ण के भक्त थे और अगर हम बात करें हिंदी हिंदी भाषा में तो इन्होंने जितनी भी रचनाएँ लिखी हैं वो श्री कृष्ण को आराध्य मानकर ही लिखी हैं। अब हम बात करते हैं कि सूरदास की जो रचना है वो कौन कौन सी है। तो सूरदास की रचना है सूर सरावली, सूर सागर, साहित्य लहरी और नल दमयंती। ये किसकी रचनाएँ हैं? सूरदास जी की रचनाएं हैं। फ्रेंड्स, आपको ये बताना है कमेंट बॉक्स में कि सूरदास जी किस मुगल शासक के समकालीन थे, ये आप हमें बताएंगे कमेंट बॉक्स में। जरूर इस बात को कमेंट करें कि सूरदास जी किस मुगल शासक के समकालीन थे। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से किस टीम ने भारत के पूर्व हॉकी कोच हरिन सिंह को अपना कोच नियुक्त किया है? तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा लीजिएगा। तो ये काम किया है अमेरिका की टीम ने। हाल ही में अमेरिका की पुरुष हॉकी टीम के नए कोच के रूप में भारतीय हॉकी टीम के पूर्व प्रशिक्षक हरिन सिंह को नियुक्त किया है। हरिन सिंह को बाल वर्ष 2012 में द्रोणाचार्य पुरस्कार से भी सम्मानित किया चुका किया जा चुका है। फ्रेंड्स, ये जो न्यूज़ है बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है और बहुत ही गर्व की बात है कि भारत के किसी हॉकी के खिलाड़ी को अमेरिका जैसे शक्तिशाली देश की हॉकी टीम का कोच बनाया गया है। हरिन सिंह 2017 से 2018 तक भारत की सीनियर टीम के कोच भी रह चुके हैं। इसके अलावा वे भारतीय महिला हॉकी टीम के भी को भी प्रशिक्षण दे चुके हैं। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरबीआई यानी रिजर्व बैंक इंडिया ने, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने पेमेंट बैंकों के लिए डिपॉजिट लिमिट को एक लाख से बढ़ाकर कितने लाख रुपए कर दिया है? तो आंसर इसका दो लाख रुपए कर दिया है डिपॉजिट। हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने पेमेंट बैंकों के लिए डिपॉजिट लिमिट बढ़ा दी है और यह लिमिट एक लाख से कितने लाख कर दी है? दो लाख कर दी है। फ्रेंड्स, आरबीआई की स्थापना हुई थी 1935 में और वर्तमान में इसके जो अध्यक्ष हैं वो कौन है? शक्तिकांत दास। ये भी आप याद रखेंगे, इसका मुख्यालय है मुंबई में। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिएगा। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आ रहा है तो लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलना है। चलिए फ्रेंड्स, भारत और किस देश ने 8 अप्रैल 2021 को सीमा पर फैलाए जाने वाले आतंकवाद सहित आतंकवाद के तमाम रूपों की निंदा की है? तो वो देश है मालदीव। फ्रेंड्स, भारत और मालदीव ने आतंकवाद और दहशतगर्दी जो है उसकी कड़ी निंदा की है। उन्होंने कहा है दोनों देशों ने कि जो सीमा के जो देश हैं जो ऐसा कर रहे हैं उनकी उन्होंने कड़ी आलोचना की है। तो सीधा सीधा सा इससे हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि दोनों देशों ने टारगेट किया है पाकिस्तान जैसे देशों को जो कि सीमा पर आतंकवाद फैलाते हैं। फ्रेंड्स, बात करते हैं मालदीव की, तो मालदीव द्वीप समूह है एक, मतलब कुछ द्वीपों का समूह है। आधिकारिक तौर पर इसका नाम है मालदीव गणराज्य, जो कि हिंद महासागर में स्थित एक देश है। फ्रेंड्स, मालदीव के प्रवाल द्वीप लगभग नब्बे हजार वर्ग किलोमीटर में फैले हैं, ठीक है, जो कि दुनिया के, के सबसे पृथक देशों में से एक बनाता है। चलिए फ्रेंड्स, इसकी राजधानी देखते हैं। मालदीव की राजधानी क्या है? तो मालदीव की राजधानी माले है। राष्ट्रपति है सोल है। कौन है? सोल है, ठीक है। यहाँ के राष्ट्रपति कौन है? सोल है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सीआरपीएफ शौर्य दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो सीआरपीएफ का शौर्य दिवस मनाया जाता है 9 अप्रैल को। फ्रेंड्स, हर साल 9 अप्रैल को पूरे देश में सीआरपीएफ शौर्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। 2021 में छप्पनवा सीआरपीएफ शौर्य दिवस मनाया गया है। कौन सा? छप्पनवा, ठीक है, याद रखिएगा, छप्पनवा शौर्य दिवस मनाया जा रहा है, मतलब 9 अप्रैल को मनाया जाता है। सीआरपीएफ की एक छोटी टुकड़ी है। सीआरपीएफ की छोटी टुकड़ी ने 9 अप्रैल 1965 को पाकिस्तान के खिलाफ कच्छ के रण में चौंतीस पाकिस्तानी सैनिकों को मार गिराया था। फ्रेंड्स, यहाँ पर बात करते हैं कि ये शौर्य दिवस हम क्यों मनाते हैं 9 अप्रैल के दिन, क्योंकि 9 अप्रैल 1965 को पाकिस्तान के खिलाफ लड़ते हुए भारतीय भारतीय सेना की एक टुकड़ी जिसका नाम सीआरपीएफ है, उसने चौंतीस पाकिस्तानी सैनिकों को मार गिराया था। यह पहली बार था जब पूर्ण रूप से पैदल सेना की टुकड़ी ने पाकिस्तान की सेना के विरुद्ध सफल लड़ाई लड़ी है। इस लड़ाई के दौरान सीआरपीएफ के छह जवानों ने अपनी जान गंवा दी थी। इन बहादुर सैनिकों को श्रद्धांजलि देने के लिए शौर्य दिवस को हर साल चिन्हित किया जा रहा है। फ्रेंड्स, इन्हीं छह जवानों की शहादत को याद में रखते हुए सीआरपीएफ अपना शौर्य दिवस मनाता है 9 अप्रैल को। चलिए फ्रेंड्स, अब हम सीआरपीएफ के बारे में और भी बात जान लेते हैं। तो इसे बोलते हैं central reserve police force. CRPF का फुल फॉर्म क्या होता है? सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, ठीक है। और यह गृह मंत्रालय के आने वाला के अंतर्गत आने वाला पुलिस बल है, ठीक है। और भारत के जो केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल हैं तो उनमें सबसे बड़ा जो पुलिस बल है वो कौन है? सीआरपीएफ, ठीक है। यह भारत सरकार के गृह मंत्रालय के अंतर्गत काम करता है। गृह मंत्री कौन है अभी वर्तमान में? अमित शाह है, ठीक है। तो ये वर्तमान में अमित शाह के अंतर्गत काम करने वाली संस्था है, यानी गृह मंत्रालय के अंतर्गत काम करने वाली संस्था है, ठीक है। इसकी स्थापना होती है 27 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस में। याद रखना है आपको, सीआरपीएफ की जो स्थापना है वो कब हुई थी? 27 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को। भारतीय स्वतंत्रता के बाद 28 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को सीआरपीएफ अधिनियम को लागू करने के बाद यह पुलिस केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल बन गया था। उन्नीस सौ उनतालीस में इसकी स्थापना हो गई थी, लेकिन भारत जब स्वतंत्र हुआ उसके बाद 28 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास में एक सीआरपीएफ अधिनियम आया, जिसके तहत यह क्या बन गया? केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल बन गया। इसकी जो बटालियन है वो 230 बटालियन है, ठीक है।
और हम बात करें कि भारत का सबसे बड़ा अर्धसैनिक बल कौन माना जाता है, वो माना जाता है सीआरपीएफ। चलिए फ्रेंड्स, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी ध्यान से सुनिएगा। भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है संजीव कुमार को। फ्रेंड्स, वरिष्ठ आईएएस अधिकारी हैं संजीव कुमार। उन्हें 7 अप्रैल 2021 को भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण यानी एएआई के अध्यक्ष के तौर पर नियुक्त किया गया है। संजीव कुमार महाराष्ट्र कैडर के उन्नीस सौ तिरानवे बैच के आईएएस अधिकारी हैं। वे महाराष्ट्र सरकार के राज्य आयुक्त जीएसटी के तौर पर भी काम कर चुके हैं। चलिए फ्रेंड्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। जनजातीय स्वास्थ्य सहयोगात्मक अनामाया, अनमाया, ध्यान से सुनिएगा, जनजातीय स्वास्थ्य सहयोगात्मक अनमाया कार्यक्रम का शुभारंभ किसने किया है? तो ये कार्यक्रम का शुभारंभ किया है स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री कौन है? डॉक्टर हर्षवर्धन। तो इन्होंने 7 अप्रैल 2021 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जनजातीय स्वास्थ्य सहयोगात्मक अनमाया कार्यक्रम का शुभारंभ किया है। इस कार्यक्रम का उद्देश्य है आदिवासी समुदायों के स्वास्थ्य और पोषण को बढ़ावा देने के लिए विभिन्न सरकारी एजेंसियों और संगठनों के प्रयासों को बढ़ावा देना। फ्रेंड्स, ये जानकारी आपको कैसी लगी ये आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। इस लेक्चर को आप दोस्तों के साथ शेयर कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद।